गुल मौनिंग आज मैं कच्छा नौ की हिंदी किताब की कविता सवये के बारे में आपको पताने जाने हैं कविता सवये के कवी रस्खान कवी रस्खान के बारे में वो पढ़ने जाने हैं कविता को पढ़ने से पहले हैं उन्हों कवी रस्थान के बारे में चाड़ेगे थोड़ा सा कहा जाता है कवी रस्थान का जन पंद्रव सव अड़काने से स्रीबी हुआगा और उनका मूल नाथ, उनका वास्तिक नाम सैयर दिब्राहिया की नाम से इस पस्ट है वे जन से मुसल्मान है और वे दिल्ली के आसपास के रहने वाले थी परन्तु प्रिशन की भक्ति ने उन्हें इतना मुद्ध कर दिया प्रिशन की भक्ति में इतना मुद्ध हो गये कि उहों ने गो स्वामी बिठानाथ से जा करके क्या करनी हिंदु धर की दिछ़ा लुझा, वे रिशन की भक्ती से इतना मूर्द हो गए, रिशन की भक्ती नए उपहें इतना मूर्द कर दिया कि उमोर ने अपना मुस्मिम धर्म चोड़ करके, हिंदु धर्में रोस्वामी मित्तदात से जात के, दिच्छानी, शिच्छानी और हिं और तहां जाता है कि उनकी मृत्यू वैसे तो इनके मृत्यू के बारे में कोई प्रमानी किथी नहीं मिलती है, इस्वी नेहीं मिलता है, लेकि कहां जाता है, माना जाता है कि उनकी मृत्यू लगभग 627 इस्वी में द tenía उनकी प्रमुक्वित्यां में सुजान दूस्तान और प्रेम वार्ण humility और इस सवही कवित्य में उन्हों ने ब्रज गुमी वेबसा है a burisao को लगा है इसलिए इस सवही कविता में ने क्या क्या है प्रज गुमी के प्रदीम अपना स्नेव, अपना प्रेव, अपना मूँ प्रकट किया है। और वे इस सविता में बताते हैं कि वे किसी भी रूप में अगर वे मर जाते हैं और मरने के बाद अगले जन में वे किसी भी रूप में जन रहते हैं तो किसी भी रूप में जन ले लेकिन हराल में वे ब्रजभुनी में भी दिवास करना चाहते हैं तो इसी चीज को अमुर्णे सवये में बताया है तो हम लोग पढ़ेंगे सवये के पहले पत को तो आएए हम लोग कवी रस्खान के पहले सवये को देखेंगे कि पहले सवये में कवी रसखान क्या कहते हैं कहते हैं मानुस हो तो वही रसखानी बसव ब्रजगो पुल गाउं के गवारन जो पसू हो तो कहा बस मेरो चरो नितनंद की धेनो मजारन पाहन हो तो वही गिरी को जो कियो हरी छत्र पुरंदर धारन जो खग हो तो बसेरो करो मिली कालिंदी कूल कदम की डारन इस पहले सवये में कवी रस्खान क्या कहते हैं कहते हैं कि मनुष मनुष का अर्थ है आदमी मनुष के रूप में यहां बसाओ का अर्थ है रहना चाहता हूं ग्वारन का मतलब है ग्वालों के बीच पशु का मतलब है पशु जानवर और नंद का मतलब है कृष्ण धेनू का मतलब है गाय मजहारन मतलब बीच पाहन मतलब पत्थर गिरी मतलब पहाड और पुरंदर मतलब इंद्र खग मतलब प्रक्षी, कालिंदी मतलब या मुना नदी, कूल मतलब किनारा तो इस पद में कवी इस सवये में कहते हैं कि वे सबसे पहले क्या करते हैं कि वे इस ब्रज भूमी के प्रती अपना मोग प्रकट करते हैं कि यदि अगले जन में मनुस बन जाता हूँ तो मैं चाहता हूँ कि मैं ब्रज भूमी के गोकुल गाओं के गालों के बीच रहूँ यदि मेरा जन मनुस के रूप में होता है तो मैं चाहता हूँ कि मैं ब्रज भूमी के गोकुल गाओं के गालों के बीच रहूँ यदि मेरा जन पशु के रूप में होता है तो मैं चाहता हूँ कि मैं प्रती दिन क्रिशन की गायों के बीच में गाय बनकर बिचरन करता रहूँ और कहते हैं कि यदि मैं पत्थर बन जाता हूँ यदि अगले जन में मैं पत्थर बन जाता हूँ तो मैं चाहता हूँ कि मैं उसी गोवर्धन परवत का अंग बनूँ उसी गोवर्धन परवत का हिस्सा बनूँ जिसे स्री क्रिशन ने अपने अंगूली पर इंद्र के क्रोध से बचने के लिए धारन किया था कहते हैं कि अगर अगले जन्म में मेरा पत्थर के रूप में जन्म होता है तो मैं चाहता हूँ कि इसे ब्रज भूमी में स्रीक्रिशन के उस अंगुली में धारन किये हुए गोवरधन परवत का अंग बनू जिसे कि स्री क्रिशन ने अपने अंगुली पर धारन किया था इंद्र के क्रोध से बचने के लिए फिर कहते हैं कि यदी मैं पक्छी बनूँ यदी मैं पक्छी बन जाता हूं अगले जन्में तो मैं चाहता हूँ कि मैं जमूना नदी के किनारे पर कदम की डालियों के बीच में अपना बसेरा बनाओ, अपना डेरा बनाओ तो इस पद में कवी ब्रजभूमी की प्रतिमों प्रकट करते हूँ कि यदि अगले जन्म में मेरा अलग-अलग रूपों में जन्म हो जाता है तो किसी भी रूप में अगर जन्म हो लेकिन मैं इसी ब्रजभूमी में ही रहना चाहता हूँ कभी कहते हैं कि यदि मेरा जन मनुस के रूप में होता है तो मैं इसी ब्रजभूमी में गोकुल गाउं के वालूं के बीच रहूं यदि मेरा जन पशु के रूप में होता है तो मैं गाय बनकर प्रती दिन क्रिशन की गायों के बीच बिचरन करना चाहता हूं यदि मैं पत्थर बन जाओं तो मैं उसी गुवर्धन परवत का हिस्सा बनना चाहता हूं जिसे स्रीक्रिशन ने इंद्र के कुरोज से बचने के लिए अपने अंगुली में छत्र के रूप में धारन किया था। और यदि मेरा जन पक्षी के रूप में होता है तो मैं चाहता हूं कि यमुना नदी के किनारे पर कदम के पेड़ की डालियों में उनके बीच में डालियों के बीच में मैं अपना बसेरा बनाओं। अर्थात कहते हैं कवी रस्खान की मेरा जन किसी भी रूप में हो अगले जन में लेकिन मैं हर हाल में ब्रजभूमी में ही निवास करना चाहता हूं। फिर दूसरे सवहे में कवी कहते हैं या लकूटे अरूक मरिया पर राज तिहूं पूरको तजी डारों। आठों सिद्धी नवों निधी के सुख नंद की गाय चराई विसारों। रस्खान कबं इन अखियन सव ब्रज के बनबाग दड़ाग निहारों। कोटिक एकल धाउत के धाम करील के कुंज उपर वारों। इस दूसरे पद में या दूसरे सवईये में कवी रस्खान कहते हैं कि मैं स्री क्रिशन की लाठी, लकुटी मतलब लाठी, कमरिया मतलब कमबल, मैं स्री क्रिशन की लाठी और कंबल के बदले में तीनों लोकों के राज्य को त्याग दूँगा कहते हैं कवी प्रस्कान कि यदि मुझे स्री क्रिशन की लाठी और कंबल मिल जाए तो उसके बदले में मैं तीनों लोकों के राज्य को छोड़ दूँगा फिर कहते हैं कवी कि यदि मुझे नंद की गायों को चराने का उसर मिले तो नंद की गायों को चराने के बदले में मैं संसार की आठों सिध्यों और कुबेर की नाउं निध्यों के सुख को भी छोड़ दूँगा फिर कहते हैं कवी कि जब से मैंने रस्खान कबों इन अखियन सो ब्रज के बन बाग तडाग निहारो कवी कहते हैं कि जब से मेरी आखों ने ब्रज भूमी के बन को बगीचे को तालाब को और करेल की कुण्जों को देखा है करते हैं कि जब से मेरी आखों ने ब्रज भूमी के बन को बगीचे को तालाब को और करेल के घने कुण्जों को देखा है तब से मेरा मन होता है कि मैं करोडो सुनहरे महलों के सुख को भी नियुचावर कर दूँगा कहते हैं कलधोत यानि की सुनहरा करोडो कोटिक यानि करोडो कहते हैं कि जब से मेरी आखों ने ब्रज भूमी के वन बाग और तालाब और करेल के कुण्जों को देखा है करोडो सुनहरे महलों को मैं नियुचावर कर दूँगा इन सभी चीजों को मैं छोड़ दूँगा ब्रज भूमी में रहने के लिए ब्रज भूमी में रहने के लिए मैं सब कुछ छोड़ने को तयार हूँ तो दूसरे पद में कहते हैं कि क्रिशन की लाठी और कम्बल के बदले मैं तीनों लोकों के राज्यों को छोड़ दूँगा फिर कहते हैं कि नंद की गायों को चराने के बदले में मैं संसार की आठों सिध्यों और कुबेर की नव निध्यों के सुप को छोड़ दूँगा फिर कहते हैं कवी कि जबसे मेरी आखों ने ब्रजभूमी के इन बाग बगीचे और तलाब और करिल बास के कुंजों को देखा है तब से मेरा मन होता है कि मैं हज्यारो करोडो मैं करोडो सुनहले महलूं को भी त्याग दूँगा करोडो सुनहले महलूं को नियुच्छावर कर दूँगा अगले भाग में हम लो अगले वीडियो में अगला दो पद देखेंगे